नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज के सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं मदरसा के बारे में। दोस्तों, मदरसा क्या होता है एक बार बेसिक हम जान लेते हैं। मदरसा एक अरबी शब्द है जिसे हिब्रू भाषा से लिया गया है, जिसका मतलब होता है धार्मिक ज्ञान सीखने की जगह। ठीक है साथियों, दुनिया के सबसे दुनिया के पहले मदरसे सूपा की शुरुआत पैगंबर मोहम्मद के द्वारा की गई थी। और दोस्तों, भारत में पहला मदरसा ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में माना जाता है, राजस्थान के अजमेर ज़िले में शुरू हुआ था। ठीक है साथियों, तो आज के सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं मदरसा के बारे में। दोस्तों, इससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण बातें और मदरसा किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, सबसे दुनिया का सबसे पहले मदरसे का क्या नाम था और किसके द्वारा स्थापना की गई थी, तमाम बातें दोस्तों आज के सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को आप लास्ट तक अवश्य देखें। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। तो दोस्तों, अपन वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मदरसों की शुरुआत। मदरसा का मतलब है धार्मिक ज्ञान सीखने की जगह है। ये शब्द हिब्रू से अरबी में आया है। कुरान की आयत नौ, कुरान की आयत आयत दोस्तों नौ एक सौ बाईस के मुताबिक, ठीक है, जब भी जब सभी लोग जंग पर जा रहे हो तो कुछ लोगों को रुक कर धार्मिक अध्ययन करना चाहिए, जिससे वो वापस लौटकर लोगों को रास्ता दिखा सके। ये दोस्तों कुरान में लिखा गया है। ठीक है, पहले मदरसे की शुरुआत जैद बिन अरकम प्रांत में सफ़ा पहाड़ी के पास हुई थी। यहाँ पैगंबर मोहम्मद टीचर थे और उनके कुछ अनुयायी स्टूडेंट्स थे। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर कहाँ पर हुई थी? सफ़ा पहाड़ी के पास। तो यह पहला सफ़ा मदरसा, दुनिया का पहला मदरसे का नाम है सफ़ा मदरसा। ठीक है, पैगंबर मोहम्मद के निधन के बाद उनकी पत्नी आयशा ने अपने घर में महिलाओं के लिए मदरसा शुरू किया। वो यहाँ कुरान, विरासत, कानून, कविता, अरबी साहित्य, वंशावली और सामान्य चिकित्सा के बारे में पढ़ाती थी। कौन दोस्तों? पैगंबर मोहम्मद की पत्नी। ठीक है, आठ सौ उनसठ ईस्वी में फैज शहर, जो आज मॉस्को है, ठीक है, मॉस्को में है, फैज शहर में है, अल करबियन नाम से मदरसे की शुरुआत हुई, जो बाद में उच्च शिक्षा का गढ़ बना। ठीक है, इसकी स्थापना एक अमीर व्यापारी की बेटी फातिमा उल फिहरी ने की थी। इसके बाद मदरसे फैलते चले गए। नेक्स्ट देखते हैं साथियों, मदरसों की भारत में शुरुआत। भारत में मदरसों की शुरुआत दिल्ली सल्तनत की स्थापना के बाद हुई। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में अजमेर में पहला भारतीय मदरसा शुरू हुआ। कहाँ दोस्तों? अजमेर में, जो एक राजस्थान का मुख्य जिला है। इसके बाद गुलाम खिल इसके बाद गुलाम खिलजी और तुगलक वंश ने मदरसों के सिस्टम को संरक्षण दिया। कौन से वंशजों के द्वारा मदरसों को संरक्षण दिया गया? गुलाम वंश, खिलजी वंश और तुगलक वंश के द्वारा। मोहम्मद बिन तुगलक 1290 से तेरह सौ इक्यावन ईस्वी के शासन में सिर्फ दिल्ली में ही करीब एक हजार मदरसे थे। किसके शासनकाल में? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। इन मदरसों के मौलवियों की सैलरी सरकारी खजाने से दी जाती थी। उस वक्त मदरसों में ज़्यादातर अशराफिया यानी ऊंचे कुल के मुसलमान ही पढ़ते जाते थे, पढ़ने जाते थे। उस दौर के मदरसों का पूरा फोकस इस्लामी विधि शास्त्र पढ़ाने पर होता था। ठीक है साथियों, नेक्स्ट देखते हैं मदरसों का भारत में विस्तार। मुगलों के समय खासकर अकबर के शासन में मदरसों में दूसरे विषयों की पढ़ाई शुरू हुई। किसके शासनकाल में दोस्तों? अकबर के शासनकाल में दूसरे विषय भी इसमें कुछ जोड़ दिए गए थे। सोलहवीं सदी के आखिरी तक मदरसों में गणित, मेडिसिन, नेचुरल साइंस, एस्ट्रोनॉमी भी पढ़ाया जाने लगा। अठारहवीं सदी में कट्टर धार्मिक स्कॉलर शाह वलीउल्लाह देहलवी देहलवी ने मदरसों में वैज्ञानिक शिक्षा का विरोध किया। उनका तर्क था कि मदरसों में सिर्फ इस्लामी शिक्षा होनी चाहिए। किसके द्वारा?
शाह वलीउल्लाह देहलवी के द्वारा। ठीक है, शाह वलीउल्लाह की मौत के छियानवे साल बाद उन्हीं की शिक्षाओं पर मोहम्मद कासिम नानौतवी ने अठारह सौ छियासठ में दारुल उलूम देवबंद की स्थापना की। दारुल उलूम देवबंद के सिलेबस पर ही आज भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में हजारों मदरसे संचालित हो रहे हैं। दूसरी तरफ मॉडर्न एजुकेशनिस्ट सर सैयद अहमद खां जैसे लोगों ने जैसे लोग थे जो मदरसों में रेशनल और मॉडर्न एजुकेशन की वकालत वकालत कर रहे थे। इन्हीं के प्रयासों से राजा राम मोहन राय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और मुंशी प्रेमचंद जैसी गैर मुस्लिम हस्तियाँ भी मदरसों में पढ़ी हैं। ठीक है साथियों, दोस्तों, राजा राम मोहन राय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, हिंदी के महान कवि मुंशी प्रेमचंद, ऐसी गैर मुस्लिम हस्तियों के द्वारा भी मदरसों में पढ़ाई की गई है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट देखते हैं। मदरसों का गलत रुख। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति फेल होने के बाद ब्रिटिश ने मदरसों और इनसे जुड़े लोगों पर हमले बढ़ा दिए। अठारह सौ छियासठ में देवबंदी मदरसों की शुरुआत हुई तो उसे ब्रिटिश ब्रिटिश के खिलाफ इस्लाम के किले की तरह देखा गया। देवबंदी स्कॉलर्स ने ब्रिटिश की तरह साइंस को भी अपना दुश्मन समझ लिया और सिर्फ इस्लामी शिक्षा को बढ़ावा दिया। ये सिलसिला आज़ादी के बाद भी जारी रहा और इस वजह से मदरसे में पढ़ने वालों के लिए मॉडर्न नॉलेज के दरवाजे बंद हो गए। देवबंदी मदरसों में जितने उत्साह से इस्लाम पढ़ाया जाता था, वैसे ही गणित, साइंस और अंग्रेजी पढ़ाई जाती तो भारत के मुसलमानों की सामाजिक आर्थिक स्थिति काफ़ी अलग होती। ठीक है साथियों, नेक्स्ट देखते हैं। मदरसों में सुधार की कोशिशें। इन 1993 में मदरसा शिक्षा सुधार की गंभीर कोशिशें शुरू हुई, जब सरकार ने मॉडर्न मदरसों की ज़रूरत को समझा। मदरसों की हालात सुधरने के लिए सुधारने के लिए 2004 में national committee for minority education बनाई गई। 2008-9 में केंद्र सरकार मदरसों के लिए दो तरह के कार्यक्रम चला रही है, मदरसों में अच्छी शिक्षा देना और दूसरा कार्यक्रम है मदरसों का आधुनिकीकरण करना।
ठीक है साथियों, मदरसों में अच्छी शिक्षा देना और मदरसों का आधुनिकीकरण करना। हालांकि इस राह में कुछ अड़चने भी हैं। मसलन national council for minority education के 2004 से 2014 तक प्रमुख रहे जस्टिस एमएसए सिद्दीकी के मुताबिक इन संस्थानों को चला रहे कट्टर धार्मिक नेताओं का कहना है कि मदरसों का काम डॉक्टर, इंजीनियरिंग बनना नहीं, धार्मिक नेता खड़े करना है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। मदरसों की भारत में मौजूदा स्थिति। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के 2018-19 के डेटा के मुताबिक भारत में कुल मदरसे चौबीस हज़ार दस हैं। ठीक है, गैर मान्यता प्राप्त मदरसे चार हज़ार आठ सौ अठहत्तर हैं। अना अनाधिकारिक रूप से सिर्फ एक संगठन जमीयत उलेमा ए हिंद के नॉर्थ इंडिया में बीस हज़ार से ज़्यादा मदरसे हैं। भारत में आमतौर पर मदरसे धार्मिक चंदे से चलते हैं, लेकिन इन छह राज्यों में छत्तीसगढ़ वो सॉरी इन छह राज्यों में सरकारी मदद से मदद भी मिलती है। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और असम में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। एक अनुमान के मुताबिक भारत में हर साल मदरसों को करीब दस हज़ार करोड़ की फंडिंग होती है। इसमें से पचास प्रतिशत फंडिंग का सोर्स पता ही नहीं। दूसरे स्कूलों की तरह मदरसों में भी पढ़ाई होती है। यहाँ की क्लासेज भी नाम क्लासेज के नाम कुछ ऐसे हैं: उल्ला primary education, Shania high school, Rabia और खामेसा मौलवी, सादेशा आलिम यानी ग्रेजुएट, साबेया और सामेन फाजिल पोस्ट ग्रेजुएट। इसके बाद जो रिसर्च करता है तो मुफ्ती की डिग्री मिल जाती है। विषयों में आमतौर पर इस्लामिक थियोलॉजी, इस्लामिक रिवॉल्यूशन, अरबी साहित्य और कुरान पढ़ाते हैं। इसके अलावा मदरसों में पाँच वक्त की नमाज भी होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं भारत के मदरसों की चुनौतियाँ।
सिलेबस, रूढ़िवादी और कट्टर मुस्लिम विद्वान मदरसों में साइंटिफिक और मॉडर्न एजुकेशन का विरोध करते हैं। फंडिंग, मदरसों की ज़्यादातर फंडिंग मुस्लिम समुदाय के दान या वक्फ बोर्ड में आती है। इसकी आमदनी और खर्च में ट्रांसपेरेंसी नहीं है। टीचर क्वालिटी, यहाँ पढ़ाने वाले शिक्षक भी पुराने सिस्टम से निकले हैं, उन्हें बेहद मामूली सैलरी में गुजारा करना होता है। माहौल की कमी, माहौल की कमी, मदरसों में बच्चों के सभी तरह के विकास पर ध्यान नहीं दिया जाता, मसलन एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं। ये कुछ दोस्तों भारत में मदरसों की चुनौतियाँ हैं। नेक्स्ट देखते हैं, यूपी में, यूपी के मदरसों का इन बारह पॉइंटों पर होगा सर्वे। दोस्तों अभी हाल ही में यूपी के जो मदरसे हैं उन सभी मदरसों पर कुछ पॉइंट हैं, उन पॉइंटों पर सर्वे होगा। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने बारह बिंदुओं पर सर्वे करने का फैसला किया है। एसडीएम, बीएसए और जिला अल्पसंख्यक अधिकारी राज्य के गैर मान्यता प्राप्त मदरसों से ये जानकारी जुटाकर सरकार को सौंपेंगे। क्या सौंपेंगे दोस्तों, कौन सी जानकारी, वो हम नीचे देखते हैं। मदरसे का नाम, संचालित करने वाली संस्था, स्थापना का वर्ष, बिल्डिंग का विवरण, क्या भवन स्टूडेंट के लिए उपयुक्त है या नहीं, स्टूडेंट की कुल संख्या कितनी है, शिक्षकों की संख्या कितनी है, इसका सिलेबस क्या है, आय का जरिया क्या है, क्या स्टूडेंट्स किसी और स्कूल में पढ़ते हैं, क्या किसी गैर सरकारी संस्था से संबंध है, सर्वे करने वालों की टिप्पणियाँ। ठीक है दोस्तों, ये कुछ पॉइंट हैं, इन पॉइंटों के द्वारा सर्वे किया जाएगा यूपी में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। मदरसों के सर्वे पर हंगामा है बरपा। बीएसपी प्रमुख मायावती, यूपी में मदरसों पर बीजेपी सरकार की टेढ़ी नज़र है। दोस्तों देखो, ये कुछ राजनीति में आ गए तो इनको दोस्तों देख लेना आप, ऐसा कोई हमारे वीडियो का मतलब नहीं है राजनीति से जुड़े कुछ मुद्दों को उठाना। ठीक है साथियों, इसमें आप देख सकते हो मायावती के द्वारा क्या बोला गया है, असदुद्दीन ओवैसी उसके द्वारा क्या बोला गया है, ऐसे कुछ आप देख सकते हो साथियों। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों।
दोस्तों भारत का सबसे पहला मदरसा है अजमेर, जो कब बना था? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में, ठीक है। दिल्ली में अकबर के समय एक हज़ार मदरसे हो गए थे, ठीक है, बारह सौ नब्बे से तेरह सौ इक्यावन ईस्वी में, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों आज का सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों ऐसे ही हम आप सभी के लिए नए नए विषय पर नए नए टॉपिकों पर वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। दोस्तों अभी हाल ही में हमने एक वीडियो अपलोड किया है UFO के बारे में। दोस्तों UFO आखिर होता क्या है? यह एक उड़न तश्तरी जैसा कुछ होता है। UFO के बारे में हमने डिटेल से इस वीडियो में चर्चा की है। जो भी इसकी कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं सभी बातों को हमने आपके सामने बताया है। और दोस्तों इस UFO पर कौन-कौन से देशों के द्वारा स्टडी की जा रही है, किन-किन देशों को इस पर UFO के द्वारा UFO से जुड़ी कुछ जानकारी मिली है, उन सभी जानकारियों को हमने आपको साझा किया है। तो दोस्तों इस वीडियो की हम लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से जाकर इस वीडियो को आप अवश्य देखें। और दोस्तों ऐसे ही हम नए-नए टॉपिक पर आपके लिए वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। नेक्स्ट वीडियो हम जल्द ही आपके लिए लेकर आएंगे। तो तब तक बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।